तो सबसे पहले जो क्वेश्चन है दोस्तों, गोबर गैस संयंत्र का आविष्कार किसने किया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि गोबर गैस जो संयंत्र था उसका आविष्कार किसने किया था। इसके राइट आंसर की बात करें दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी सी बी देसाई ने। गोबर गैस संयंत्र का आविष्कार सी बी देसाई ने किया था। गोबर गैस संयंत्र से निकलने वाली जो मुख्य गैस होती है उसे मीथेन कहते हैं। उसे क्या कहते हैं? मीथेन कहते हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, किस गैस से सड़े अंडे की गंध आती है? आपको बताना है इनमें से किस गैस से सड़े अंडे की गंध आती है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी hydrogen sulphide. Hydrogen sulphide gas से सड़े अंडे की गंध आती है और यह एक रंगहीन तथा अधिक विषैली गैस है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, कैथोड किरणें हैं, इनमें से आपको बताना है जो कैथोड किरणें क्या हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, कैथोड किरणें जो कि इलेक्ट्रॉनों की धारा हैं। कैथोड किरणों को इलेक्ट्रॉन बीम भी कहा जाता है तथा यह इलेक्ट्रॉनों की धाराएं हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, गोबर गैस में मुख्य रूप से पाई जाती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है, मैक्सिमम बार एग्जाम में आता है। हर एग्जाम में ये पूछता है कि गोबर गैस में मुख्य रूप से कौन सी गैस पाई जाती है। इसके राइट आंसर बात करें तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी यानी मीथेन। मीथेन जो होता है वो गोबर गैस में मुख्य रूप से पाई जाती है। यह एक घरेलू ईंधन के रूप में भी प्रयुक्त होती है। गोबर गैस के अवशिष्ट का प्रयोग खाद के रूप में किया जाता है। बायोगैस में मीथेन सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नांकित में से कौन सी गैस का आवरण सूर्य से हानिकारक पराबैंगनी विकिरण को अवशोषित कर लेता है? चार ऑप्शन है आपके पास, बताना है कि कौन सी गैस का आवरण सूर्य से हानिकारक पराबैंगनी विकिरण को अवशोषित कर लेता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए यानी ओजोन। ओजोन जो कि ओजोन गैस पृथ्वी की रक्षा कवच की तरह कार्य करती है, अतः यह गैस सूर्य से हानिकारक पराबैंगनी किरणों को अवशोषित कर लेती है तथा पृथ्वी पर जीवों की रक्षा करती है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, Group D जो आने वाले एग्जाम है उसके लिए हमने गणित का 500 प्लस प्रश्नों का एक eBook तैयार करवाया है जो कि आपके आने वाले Group D एग्जाम के लिए सुपर गेस क्वेश्चन है। दोस्तों आप इसे ज़रूर से ज़रूर ले लीजिएगा क्योंकि गणित एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जो कि गणित एक इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है जो एग्जाम में आपको मेरिट से ऊपर या नीचे कर सकता है। तो आप इसे ज़रूर से ज़रूर ले लीजिए। 500 प्लस प्रश्नों का स्पेशली Group D के लिए बनाया गया है, जिसमें आपको संपूर्ण हल जो कि ट्रिक के माध्यम से भी बताया गया है। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहां से आप इसे ले सकते हैं। इसके अलावा हमारा एक और eBook है जो कि 70 प्लस महत्वपूर्ण टॉपिक है जीके का।
ऐसा कोई भी टॉपिक नहीं होगा दोस्तों जो इस ई बुक में आपको न मिले। विथ डिटेल के साथ आपको सारे के सारे टॉपिक आपको इसमें मिल जाएंगे ऑल इन वन ई बुक में। तो आप इसे भी ज़रूर से ज़रूर ले लीजिएगा, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। लाफिंग गैस है, मोस्ट इंपॉर्टेंट ये भी क्वेश्चन है दोस्तों, मैक्सिमम एग्जाम में पूछता है कि लाफिंग गैस कौन सी है इनमें से। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C N two O. Laughing gas जिसे एन टू ओ भी कहते हैं, नाइट्रस ऑक्साइड को सूंघने से उत्तेजना उत्पन्न होती है और हंसी आने लगती है, अतः इस गैस को हास्य गैस भी कहते हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। वायु निम्नलिखित में से क्या है? आपको बताना है कि जो वायु है वो इनमें से क्या है। तो इसका राइट आंसर बात करें दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी मिश्रण। वायु जो कि विभिन्न गैसों का एक मिश्रण है, इसमें नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, जलवाष्प, अक्रिय गैसें आदि होती हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। बंद कमरों में स्टोव व अंगीठी का प्रयोग न करने की सलाह किन कारणों से दी जाती है? ठंडी में जैसे बंद कमरा रहता है तो वहाँ पे बताया जाता है कि कमरों में स्टोव और अंगीठी का प्रयोग न करने की सलाह क्यों दी जाती है। तो इसका राइट आंसर जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी कार्बन मोनोऑक्साइड से विषायन, यानी जलते स्टोव या अंगीठी से कार्बन मोनोऑक्साइड गैस निकलती है, बंद कमरे में यह काफ़ी हानिकारक होती है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। प्राकृतिक गैस के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? आपको बताना है कि इनमें से कौन सा कथन प्राकृतिक गैस के बारे में गलत है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, यह सी ओ तथा एच टू का मिश्रण है। प्राकृतिक गैस हाइड्रोकार्बनों का मिश्रण होता है जिसमें 80% सी एच फोर रहता है। इसका प्रयोग ईंधन के तौर पर किया जाता है। इसका प्रयोग उर्वरकों के निर्माण में भी किया जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। प्रोड्यूसर गैस का ईंधन तथा नाइट्रोजन के स्रोत के रूप में प्रयोग किया जाता है, यह गैस प्राप्त की जाती है। चार ऑप्शन है, आपको बस बताना है कि जो प्रोड्यूसर गैस का ईंधन तथा नाइट्रोजन के स्रोत के रूप में प्रयोग किया जाता है, यह गैस कहाँ से प्राप्त की जाती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी यानी भाप को उद्दीप्त कोक पर प्रवाहित करने पर। जो प्रोड्यूसर गैस होता है वो ईंधन तथा कांच व इस्पात और नाइट्रोजन के स्रोत के रूप में प्रयोग की जाती है। यह गैस भाप को उद्दीप्त कोक प्रवाहित कराने पर प्राप्त होती है। प्रोड्यूसर गैस मुख्यतः नाइट्रोजन तथा कार्बन मोनोऑक्साइड गैसों का भी मिश्रण होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। प्रतिदीप्ति प्रकाश नलिका में निम्नलिखित गैस होती है। बताना है जो प्रतिदीप्ति प्रकाश नलिका में कौन सी गैस होती है। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी आर्गन। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। हाइड्रोजन गैस सामान्यतः तैयार की जाती है। चार ऑप्शन है आपके पास, बताना है कि हाइड्रोजन गैस सामान्यतः कैसे तैयार की जाती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, यानी तनुकृत H two S O four के साथ शुद्ध जस्ते की अभिक्रिया द्वारा। जब तनु H two S O four के साथ शुद्ध जस्ता की क्रिया से एच टू गैस सामान्यतः तैयार की जाती है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। द्रवित पेट्रोलियम गैस के प्रमुख संघटक है। चार ऑप्शन है आपके पास, बताना है कि द्रवित पेट्रोलियम गैस के प्रमुख संगठक क्या हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी ब्यूटेन और आइसोब्यूटेन। आपकी बात बता दें कि एलपीजी या द्रवित पेट्रोलियम के प्रमुख संगठक ब्यूटेन और प्रोपेन है। एलपीजी के रिसाव की पहचान हेतु उसमें दुर्गंधयुक्त पदार्थ मिथाइल मरकेप्टोन मिला दिया जाता है। इसमें ब्यूटेन की मात्रा सर्वाधिक होती है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। रसोई गैस मिश्रण है। चार ऑप्शन है आपके पास, बताना है कि रसोई गैस किसका मिश्रण है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, अभी अभी मैंने बताया आपको, सी हो जाएगा, ब्यूटेन एवं प्रोपेन का। जो रसोई गैस जिसे हम एलपीजी कहते हैं मुख्यतः ब्यूटेन एवं प्रोपेन का मिश्रण होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। किसी गैस का आयतन स्थिर ताप पर 20% कम करने के लिए उसका दाब कितने प्रतिशत बढ़ाना होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, यानी 25%। गैस का जो आयतन स्थिर ताप पर 20% कम करने के लिए उसका दाब 25% बढ़ाना होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। तापमान को कितना कम कर देने से सभी गैस शून्य आयतन घेरेगी? चार ऑप्शन है आपको पास, बताना है कि जो तापमान होता है उसको कितना कम कर देने से सभी गैस शून्य आयतन घेरेगी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस, यानी जो माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस पर सभी गैसें शून्य आयतन घेरेगी। चार्ल्स के नियम के अनुसार परम शून्य पर गैस का आयतन शून्य हो जाना चाहिए, परंतु सभी वास्तविक गैसें इस ताप तक पहुंचने के पहले ही द्रव या ठोस पदार्थ में परिणत हो जाती हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। बॉयल नियम मोस्ट इंपॉर्टेंट है। बॉयल नियम स्थिति में लागू होता है। इनमें से आपको बताना है कि कौन सा बॉयल नियम में लागू होता है। इसके राइट आंसर बात करें दोस्तों तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी नियत तापमान। जो बॉयल नियम के अनुसार देखेंगे तो स्थिर ताप पर किसी गैस की निश्चित मात्रा का आयतन उसके दाब के व्युत्क्रमानुपाती होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों।
तापमान और दाब की समान स्थितियों के अंतर्गत सभी गैसों के समान आयतन में अणुओं की सामान्य संख्या रहती है, यह नियम कहा जाता है। चार ऑप्शन है आपके पास, बताना है कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए यानी आओगाद्रो नियम। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, ऑक्सी एसिटिलीन फ्लेम कटिंग के दौरान धातु कट जाती है। इनमें से आपको बताना है कि जो ऑक्सी एसिटिलीन फ्लेम कटिंग के दौरान धातु कट जाती है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी यानी गहन ऑक्सीकरण द्वारा। जो ऑक्सी एसिटिलीन फ्लेम कटिंग में जो दो गैसों ऑक्सीजन एवं एसिटिलीन का प्रयोग किया जाता है, जो कि धातु को काटने में प्रयुक्त होती है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन बड़े शहरों की वायु को प्रदूषित करता है? चार ऑप्शन है आपके पास, बताना है कि इनमें से कौन बड़े शहरों की वायु को प्रदूषित करता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी यानी लेड। बड़े शहरों में वाहन जनित प्रदूषण पर्याप्त होता है। ईंधन के रूप में प्रयुक्त पेट्रोल में एंटी नॉकिंग एजेंट के रूप में टेट्राएथिल लेड पड़ता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, सर्विस स्टेशनों पर मोटर कारों की की जाने वाली प्रदूषण जांच द्वारा इनमें से किसकी जांच व अनुमान किया जाता है? जो सर्विस होता है स्टेशनों पर, उनमें मोटर कारों के जो प्रदूषण जांच द्वारा किसकी जांच व अनुमान किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी सीसा व कार्बन कण का। जो सर्विस स्टेशनों पर प्रदूषण जांच में सीसा एवं कार्बन कणों की जांच की जाती है, क्योंकि इसकी प्रमुख मोटरयान प्रदूषकों में गणना होती है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, आदर्श गैस की ऊर्जा आधारित होती है। आपको बताना है कि आदर्श गैस की ऊर्जा इनमें से किस पर आधारित होती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी तापमान पर। किसी गैस की गतिज ऊर्जा उसके परम ताप के अनुक्रमानुपाती होती है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्नलिखित में कौन सी आदर्श गैस नहीं है? चार ऑप्शन है आपके पास, बताना है कि इनमें से कौन सी आदर्श गैस नहीं है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी सिलिकॉन। ये वे सभी गैसें आदर्श गैसें कहलाती हैं जो आदर्श गैस समीकरण जो होता है पी वी बराबर एन आर टी का अनुसरण करती हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, एक आवोगाद्रो संख्या का मान होगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मैक्सिमम एक क्वेश्चन आता है दोस्तों कि एक आवोगाद्रो संख्या का मान कितना होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी यानी छः दशमलव जीरो टू टू इंटू दस के पावर तेईस। मोल एक संख्या है जो बारह ग्राम कार्बन बारह में उपस्थित परमाणुओं की संख्या के बराबर होती है।
आधुनिक तकनीकी से ज्ञात किया जा चुका है कि 12 ग्राम कार्बन में परमाणुओं की संख्या six point zero two two into दस के पावर तेईस होती है। इन संख्या को ही आवोगाद्रो संख्या कहते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। निम्नलिखित में से किसे मार्स गैस कहते हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट ये भी क्वेश्चन है दोस्तों, आपको बताना है इनमें से मार्स गैस किसे कहते हैं। इसके राइट आंसर की बात करें दोस्तों तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी मीथेन को। मीथेन जो कि प्रकृति में दलदली स्थानों में पाए जाने के कारण मार्स गैस कहलाती है। यह कार्बनिक पदार्थों के सड़ने गलने से बनती है। कोयले की खानों में भी यह पाई जाती है, जिससे प्रायः आग लग जाती है। इसी कारण से इसे फायर डंप भी कहते हैं। तो ये थी दोस्तों आज की वीडियो। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया होगा दोस्तों तो एक लाइक जरूर करिएगा। चैनल पे हमारे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा, क्योंकि हम आने वाले Group D exam के लिए प्रिपरेशन जोर शोर से करा रहे हैं, जिससे आपको एग्जाम में कोई भी परेशानी का सामना नहीं करना पड़े। तो मिलते हैं दोस्तों अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।